नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका पूनम सिंह रेसिपी में। और आज मेरी रेसिपी में बन रही है दाल भरी पूड़ी, खीर और आलू दम की सब्जी। तो देखिए आद्रा नक्षत्र उतर रहा है, बारिश मूसलाधार हुई थी, छत से भी पानी गिर रहा है। और हमारे लॉन का व्यू देखिए कितना साफ सुंदर चमकीला एकदम लग रहा है, क्योंकि जो सारा डस्ट है फूल पौधों पर से धुल गया है फ्रेंड्स। और ये नज़ारा है हमारे बालकनी से पीछे के व्यू का। वो बालकनी में भी फूल खिला हुआ है। इधर हम अब बनाएंगे खीर। खीर बनाने के लिए हम दो लीटर अमूल का दूध ले लिए हैं फ्रेंड्स। आप जो भी दूध हो उपलब्ध आपके पास ले सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे डेढ़ सौ ग्राम चावल, आप दो से ढाई सौ ग्राम भी डाल सकते हैं। तो दूध जब अच्छी तरह से उबल जाए तब इसमें हम डालेंगे चावल। चावल हम ले लिए हैं गोविंद भोग डेढ़ सौ ग्राम। कुछ हम सफरून धागे डाल देंगे, केसर के धागे डाल देंगे। ये इससे कलर भी सुंदर होता है और स्वादिष्ट तो होता ही है फ्रेंड्स। तो देखिए अब दूध में उबाल आ गया अच्छी तरह से। अब यहाँ पर हम डालेंगे चावल। चावल शुरू में ही डाल देने से ये होता है कि दूध में जो चावल पकता है उसका खीर बहुत स्वादिष्ट लगता है। धीरे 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 दूध गाढ़ा होता जाएगा, चावल पकते जाएगा और खीर लजीज बनते जाएगा। तो देखिए खीर हमारा यहाँ करीब धीरे धीरे तैयार हो रहा है। दूध का कलर भी चेंज हो गया है और पक गया है खीर। अब हम यहाँ पर डालेंगे इलायची, हरी वाली इलायची ग्रीन कार्डमम होता है उसको डालेंगे। और उसके बाद डालेंगे चीनी। चीनी एकदम लास्ट में हम डालेंगे। चीनी यहाँ हम दो सौ ग्राम डाले हैं, आपको कम ज़्यादा मीठा पसंद हो उस हिसाब से आप कर सकते हैं। तो हम थोड़ा हल्का ही मीठा चीनी रखे हैं क्योंकि दूध का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है खीर में। तो खीर हमारा तैयार हो चला है। चीनी डालने के बाद हम पाँच मिनट चला चला कर पकाएंगे। अब यहाँ पर हम बनाएंगे आलू दम। आलू दम बनाने के लिए हम दो सर्विंग स्पून ले लिए हैं सरसों का तेल, जीरा डाल दिए हैं तड़का के लिए, लाल मिर्च डाल दिए हैं। और अब डालेंगे हम लहसुन अदरक का पेस्ट दो चम्मच, हल्दी एक चम्मच, और हम डालेंगे red chilli powder, coriander powder एक चम्मच, और सबको डालकर हम भूनेंगे। सॉरी, आलू दम नहीं, हम चना दाल का वो जो स्टफिंग बनाएंगे वो हम बना रहे हैं।
तो हम शुरू में आलू दम बना बता दिए थे आप लोग के लिए, तो सॉरी उसके लिए। ये स्टफिंग हम चना दाल का बना रहे हैं और पानी हम बिल्कुल दाल के बराबर डालेंगे। इसमें दाल और पानी एकदम बराबर होना चाहिए। इसमें नमक डालना हम भूल गए थे, तो नमक खोल कर फिर ढक्कन डाले हैं। अब यह है कि आपको ज़्यादा पानी सुखाना नहीं पड़ेगा, दाल एकदम पानी को सोख लेगा। दाल पक रहा है तब तक हम दूसरे कुकर में आलू चढ़ा दिए हैं आलू दम के लिए। आलू बॉयल होगा तो देखिए कितना ड्राई हो गया है चना। ज़्यादा ज़्यादा पानी आप डालिएगा चना से ऊपर तो फिर ज़्यादा देर तक चूल्हा पर रखना पड़ेगा। और इसको पोटैटो मैशर की सहायता से दाल को हम अच्छी तरह से मिला देंगे। इससे है कि हमको मिक्सर ग्राइंडर में दाल को नहीं पीसना पड़ता है या सिलवट्टे पर भी नहीं पीसना पड़ता है। आप हमेशा दा, दाल को भिगो कर बनाएं, चार से पाँच घंटे तक पानी में भिगो दें और उसके बाद सीटी लगाएं, प्रेशर लगाएं तो दाल बिल्कुल पक जाता है आराम से। और बिना मेहनत का आप इसे पोटैटो मैशर की सहायता से मिलाकर और चला चलाकर इसको ड्राई कर लीजिए फ्रेंड्स। तो बहुत ही अच्छा स्टफिंग आपका तैयार होता है। आप साथ में भी मसाला बिना फ्राई किए भी डाल कर बना सकते हैं, लेकिन जैसे हम वीडियो में बता रहे हैं वैसे बनाइए, बहुत ही स्वादिष्ट स्टफिंग तैयार होता है और पूड़ी भी बहुत स्वादिष्ट बनती है फ्रेंड्स। तो देखिए दाल अभी आप लोग को गीला लग रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे ये ठंडा होगा वैसे वैसे भरभरा होते जाएगा। तो इसमें हम अब डाल दिए हैं भुना हुआ जीरा एक चम्मच। इससे सौंधी सौंधी खुशबू भी आती है और टेस्ट भी अच्छा आता है रोस्टेड जीरा डालने पर। अब ये ठंडा होगा तो बिल्कुल ड्राई हो जाएगा। अब हम आलू दम बनाएंगे। उसके लिए हम ले लिए सरसों तेल और गरम मसाला में दालचीनी, स्टार एनीस, दगड़ फूल, कबाब चीनी, जावित्री, काली मिर्च, लाल मिर्च, ये सब हम डाल दिए हैं। तीन प्याज हम काट लिए हैं, करीब अंदाज से दो सौ ग्राम होगा। और इसको भून लेंगे हम अच्छी तरह से, गोल्डन ब्राउन भून जाएगा तब हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, एक सर्विंग स्पून डाल देंगे, हल्दी एक चम्मच डाल देंगे और एक चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे और धनिया, जीरा और काली मिर्च का मिक्स मसाला जो हम घर पर तैयार करते हैं वो डाल देंगे डेढ़ चम्मच, गरम मसाला एक चम्मच और ये है कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच। सबको डालकर हम अच्छी तरह से भून लेंगे। अब हम डालेंगे इसमें बॉइल्ड आलू, इसको हम तोड़ लिए हैं, आप चाहें तो अलग भी भून कर डाल सकते हैं इसमें।
अलग से तेल में फ्राई कर लीजिए आलू को। और हम यहाँ डाले हैं नमक। हम प्याज मसाला भून कर भी दोनों तरह से हम बनाते हैं, दोनों तरह से बहुत ही स्वादिष्ट लगता है ये आलू दम का सब्जी। दाल भरी पूड़ी के साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो देखिए सब कुछ डालकर हम इसको भून लिए हैं। अब पानी डालेंगे। पानी हमें थोड़ा ही डालना है क्योंकि आलू बॉयल्ड है तो ज़्यादा पानी नहीं लगेगा इसमें। देखिए भूनकर तैयार हो गया है। प्रेशर लगा देंगे हम इसमें और दो तीन विसिल तेज आंच पर लगने के बाद हम इसको उतार लेंगे। तो देखिए कितना लजीज दम आलू तैयार है। आलू दम कहिए या दम आलू, स्वाद वही है। तो इसको हम निकाल लेंगे एक बोल में, क्योंकि सबको खिलाने के लिए आसानी होगी। और ऊपर से धनिया पत्ती से हम कर देंगे इसको गार्निश और हरी मिर्ची। अब हम बनाएंगे पूड़ी। तो आटा यहाँ हम गूँथ लिए थे, जनरल आटा जैसे हम लोग रोटी का डो तैयार करते हैं आटा का, वैसा ही आटा हमको गूँथ लेना है और दस पंद्रह मिनट ढक कर छोड़ देना है थोड़ा सा सॉफ्ट होने के लिए। और देखिए हम कैसे स्टफिंग डालकर और एक्स्ट्रा आटा घुमा घुमा कर हम काट कर निकाल लिए हैं। इससे कि पूड़ी पतली भी बनती है और ज़्यादा आटा आटा नहीं दिखता हमें, दाल के स्टफिंग का स्वाद आता है। एक बार और आप लोग को हम भर के दिखा दे रहे हैं कि कैसे हम कटोरी जैसा इसका शेप कर लेते हैं और स्टफिंग पूरा होना चाहिए। उसके बाद घुमा घुमा कर चारों तरफ से दबा दबा कर दाल को अंदर कीजिए और देखिए कितना एक्स्ट्रा आटा निकल जाता है इसमें से। इसको और हाथ की सहायता से घुमा घुमा कर इसे हम बेल कर और बिल्कुल पतला पतला पूड़ी तैयार कर लेंगे फ्रेंड्स। तो देखिए पूड़ी कितना अच्छा बेला जा रहा है। इधर तावा गर्म कर लिए थे और उलट पलट कर हम पूड़ी को सेंक लेंगे घी की सहायता से। आप चाहें तो रिफाइंड भी लगाकर सेंक सकते हैं, बटर से सेंक सकते हैं, लेकिन शुद्ध घी में बनाइए तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है ये पूड़ी। आप अगर थोड़ा सा हल्का मोटा बेलकर सेंक कर तावा पर हल्का सेंक कर उसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, जिनको पसंद है वैसा। हम लोग को तो यही पूड़ी पसंद पड़ता है तो ऐसे ही बनाते हैं हम लोग। तो देखिए उलट पलट कर कैसे क्रिस्प होने तक हम मीडियम टू लो फ्लेम पर धीरे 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 सेंक कर इसे करारी करारी कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो ऐसे ही एक एक करके हम सारी पूड़ियों को बना लिए थे। अब हम आप लोग को ले चलेंगे डाइनिंग टेबल पर। ये पूड़ी सिक जाती है तो फिर वहीं बैठकर हम लोग प्लेटिंग करेंगे और डिनर करेंगे। रात के डिनर की तैयारी चल रही है।
ऑफिस स्टाफ लोग को नीचे खिला दिए थे हम लोग और हम लोग आ गए डाइनिंग टेबल पे। देखिए तो अदरा चढ़ने उतरने दोनों में आम ज़रूरी रहता है। ये हमारे बिहार मिथिला का इमोशन है। दाल भरा पूड़ी, खीर, आम ज़रूर बनता है। जिनके आम का पेड़ नहीं है उनके यहाँ आम भिजवाया जाता है। तो ये है थाली हमारी। पूड़ी ले लिए हैं, आम ले लिए हैं, इमली का खटमिट्ठी, आप चाहें तो आम का भी खटमिट्ठी बना सकते हैं। इधर हम ले लेंगे सब्जी और उसके बाद हम डालेंगे खीर। तो देखिए कितना लजीज थाली तैयार हो रहा है आप सबके लिए। खाइए, खिलाइए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट तो बनता है फ्रेंड। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिए। Thanks for watching, bye bye.